संस्कृत अध्ययन के हिमायती साथ जन्वरी 1994 B.A.P.A. स्वामि नारायन संस्था के आध्यात्मिक गुरू परम्पूज्य प्रमुग स्वामि महराज प्रथम से ही सनातन धर्म के वेदादी शास्त्र अध्ययन के हिमायती रहे थे इसलिए स्वामि श्री ने संस्था द्वारा अन्य संस्कृत पाठशालाओं में भी आर्थिक सह्योग दिलवाया है उच्सव प्रसंग पर संस्कृत सम्मेलन भी करवाये हैं संस्था के युवक एवं संतों को संस्कृत अध्ययन में प्रोच्साहन हेतु से संस्कृत पाठशालाओं का स्थापन भी किया सदैव विचरण रत प्रमुख स्वामी महराज 73 वर्ष की आयू में दिनांक 7 जन्वरी 1994 को बैंगलुरु पधारे थे स्वामी श्री की आग्या से संस्था के कुछ संत यहां रहकर संस्कृत एवं अन्य सनातन धर्म के शास्त्रों का उच्च अभ्यास कर रहे थे स्वामी श्री ने संतों के निवास्थान पर जाने की इच्छा व्यक्त की संतों ने आवास तक पहुँचने की कठिन परिस्थितियां बताते हुए कहा कि हमारा निवास पहली मन्जिल पर है और सीधियां भी बहुत संकीर्ण है फिर भी स्वामी श्री ने वहां जाने का अग्रह रखा ऐसा करने पर संतों को यदी पढ़ाई का प्रुच्साहन मिलता हो तो वे सारी कठिनाईयां झेलने को तयार थे अपने देह और आयू की चिंता किये बिना स्वामी श्री सेवकों की सहायता से उस संकीर्ण सीड़ी पर चढ़ने लगे उनके पैर दीवार से टकरा रहे थे परंतु स्वामी श्री स्वयम कष्ट सहन कर उपर पहुँचे यहां पर उन्होंने न केवल पधरावनी की अपितु अध्ययन के सारे पुस्तक एवं ग्रंत स्पर्श करते हुए प्रसादी भूत भी किये अभ्यास परायन संतों के साथ स्मृती छवे खिचवा कर इस क्षण को संतों के रिदय में आजीवन अंकित कर दी ऐसे एक नहीं परंतु अनेक प्रसंगों पर संस्कृत भाषा और हिंदू शास्त्र अध्ययन को अपने देह की परवा किये बिना इतना प्रुच्साहन देने वाले संत को कोटी कोटी वंदन प्रमुख स्वामी सुखकारी जैहो संतु परम हित्यकारी जैहो